तो आज के सेशन में हम एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन करेंगे। डिस्कशन क्या होगा? डिस्कशन होगा रोड मैप के बारे में। रोड मैप किस चीज़ का? जब आपको फ्यूचर को प्रिडिक्ट करना है या फ्यूचर को अपने सिक्योर करना है, आपको पास्ट में झांकना पड़ेगा एक बार। पास्ट, पास्ट में क्या है? अगर आप क्वेश्चन पेपर उठा के देखेंगे और क्वेश्चंस को एनालाइज करेंगे तो आपको एक ट्रेंड नजर आएगा, एक पैटर्न नजर आएगा। मान लो आपने कुछ पढ़ा है, कुछ नहीं पढ़ा है, तब भी आप ये चीज़ अप्लाई करेंगे, राइट? क्योंकि जब आप पास्ट ईयर पेपर सॉल्व करेंगे तो आपको एक आइडिया लग जाएगा कि पेपर कैसा आ रहा है, लेवल कैसा है, किस टाइप के क्वेश्चंस पूछता है NTA. Hello everyone, welcome to PW UGC NET. My name is Umesh and I am your faculty for paper 2 economic, that is for the UGC NET exam. तो आज के सेशन में हम एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन करेंगे। डिस्कशन क्या होगा? डिस्कशन होगा रोड मैप के बारे में। रोड मैप किस चीज़ का? रोड मैप इस चीज़ का कि जिस पे चल के आप जल्दी से आपका जो दिसंबर का एग्जाम है UGC NET का, उसको क्रैक कर सके। अब जैसा कि हम सब जानते हैं कि बहुत ही कम टाइम बचा हुआ है एग्जाम के लिए, अराउंड 40 टू 45 डेज अगर मैं मान के चलूँ अपने दिमाग में, तो इस कम टाइम पे हम कैसे अपनी प्रिपरेशन को ऑप्टिमाइज करके एग्जाम के करीब या एग्जाम निकालने के करीब पहुँच सकते हैं, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करते हैं एक कोट के साथ। कोट किसका है ये? ये है कोट रतन टाटा जी का या लेट रतन टाटा जी का। ऑलराइट, तो कोट कुछ ऐसा है कि none can destroy iron but its own rust, similarly none can destroy a person but his own, his और हर ओन माइंडसेट। सो कहने की बात बड़ी सिंपल सी है कि अगर आपके दिमा-, दिमाग में, अगर आपके माइंडसेट में ये क्लियर है कि आप कम टाइम में मेहनत करके एग्जाम निकाल लेंगे या उसके निकालने के क्लोज पहुंच सकते हैं, तो आप कहीं ना कहीं इस चीज़ को कर ले जाएंगे। बट अगर, अगर आपके दिमाग में क्लैरिटी नहीं है या आपके माइंडसेट में ये चीज़ नहीं है तो आपको बड़ी दिक्कत होगी। तो अच्छे माइंडसेट, अच्छे माइंडसेट के साथ हमें अपने आगे आने वाले 45 से 50 डेज को यूज़ करना है और अपने सिलेक्शन को कंफर्म करना है, और नेट या जेआरएफ जैसे हम मेहनत करेंगे उस हिसाब से हमें रिजल्ट दिखने को मिलेगा, राइट। तो थोड़ा स्ट्रैटेजी जो है उस पर बात करेंगे, कैसे हम ऑप्टिमाइज करेंगे अपने टाइम को, अपने प्रिपरेशन को, ऑलराइट। तो एनालाइज करने से पहले इस चीज़ को, अ, जैसा कि कहावतें बहुत सारी हैं, आप सबने सुनी भी होंगी कि आगे लंबी छलांग लगाने के लिए, मान लो ये दो पॉइंट है, आपको लंबी छलांग लगानी है तो कई बार आपको थोड़ा सा पीछे आना पड़ता है, फिर आप भाग के ये जंप लेते हैं। तो सिमिलरली जब आपको फ्यूचर को प्रिडिक्ट करना है या फ्यूचर को अपने सिक्योर करना है, आपको पास्ट में झांकना पड़ेगा एक बार। पास्ट, पास्ट में क्या है? पास्ट में है आपके प्रीवियस ईयर पेपर्स। अब एक एनालिसिस किया है मैंने पिछले 5 सालों का। पिछले 5 सालों में जो पेपर्स हुए हैं उनका एनालिसिस किया है, उनकी कट ऑफ का एनालिसिस किया है, जिससे हमें एक आइडिया लग जाएगा यार कि दिसंबर में अगर मुझे एग्जाम निकालना है तो उसके लिए मुझे कितने मिनिमम क्वेश्चंस टारगेट करने चाहिए, राइट। तो this is The year wise cut off, all right. June, uh, हमारे 2023 में दो बार पेपर हुआ था। 2022 का जो पेपर था वो मर्ज साइकिल थी जिसमें दिसंबर 21 और जून 22 के पेपर्स हुए थे। सिमिलरली 2021 में आपके दिसंबर 20, अ, दिसंबर 20 और जून 2021, अ, 2021 के पेपर्स एक साथ हुए थे। तो ये पाँच पेपर्स हैं पिछले पाँच सालों के जिनको हम एनालाइज करेंगे एंड उनकी कट ऑफ के थ्रू हम आइडिया लगाएँगे यार कि कितना हम अपने आप से एक्सपेक्ट करें या ऑन द एग्जाम डे हम कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट, अटेम्प्ट करके आए, राइट। सो अगर मैं नेट को टारगेट कर रहा हूँ, हालाँकि मुझे टारगेट जेआरएफ करना चाहिए बिकॉज अगर जेआरएफ में टारगेट करूँगा तो मैं प्रिपरेशन भी उसी हिसाब से करूँगा, अपने सारे रिसोर्सेज को, सारे घोड़े जो मे-, मेरे पास हैं मैं सबको खोल दूँगा और पूरी तेज़ी से मैं जेआरएफ की तरफ भागूँगा। तो जेआरएफ को टारगेट करना है। जेआरएफ को टारगेट करने के लिए हमें ऑन एन एवरेज कितना स्कोर लाना होगा ये यहाँ से एक एस्टिमेट आपको मिल जाएगा। तो अभी जैसे रिसेंटली जो आपका 2024 का जून का पेपर था और जो उसका जिसका री, री एग्जाम हुआ था उसका रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है, तो उसमें जो इकोनॉमिक्स की कट ऑफ गई है इस बार पिछली बार से काफ़ी ऊपर गई है। लास्ट ईयर जो दिसंबर का एग्जाम हुआ था उसमें जो कट ऑफ थी जेआरएफ की दैट वाज 180, बट इस एग्जाम में जो लेटेस्ट एग्जाम हुआ है जिसका रिजल्ट भी एकदम लेटेस्ट लेटेस्ट आया है, ताज़ा एकदम मार्केट में जो चीज़ आई है, वहाँ कट ऑफ गई है 210 नंबर, यानी कि लगभग लगभग क्या पूरे 15 मार्क्स, 15 क्वेश्चंस का गैप है। सो, कहीं ना कहीं पेपर थोड़ा आसान आया था and maybe that is why cut off थोड़ी ऊपर गई हैं, राइट। तो हमें इस हिसाब से तैयारी करनी है कि पेपर चाहे आसान आए चाहे मुश्किल आए, हमारा एग्जाम क्लियर हो जाए। तो ऑन एन एवरेज अगर मैं देखूँ तो कम से कम 201.2 यानी कि 201 से 202 के बीच में मुझे टारगेट करना है, ये मेरा टोटल स्कोर होगा including paper 1 and paper 2, right. Similarly अगर मुझे नेट को टारगेट करना है तो अराउंड 180 मार्क्स मुझे टारगेट करने होंगे। तो 200 मार्क्स लाने के लिए यानी कि आपको लगभग लगभग 100 क्वेश्चंस सही करने होंगे आउट ऑफ द 150 क्वेश्चंस, राइट। तो कहीं ना कहीं पेपर 1 का रोल भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, पेपर 2 तो आपको करना ही है, paper 1 is also important because 150 questions में से 50 क्वेश्चंस आपके पेपर 1 से आएँगे, तो उसका भी अपना एक सिग्निफिकेंट रोल है जिसको आपको इग्नोर नहीं करना है। तो इकोनॉमिक्स की हम बात कर लेते हैं कि हमें ऐसा क्या करना चाहिए इन बचे हुए दिनों में कि हमारा प्रिपरेशन का जो लेवल है वो इम्प्रूव हो जाए। मान लो अगर आपने कुछ नहीं किया है तो आप एक सर्टेन लेवल पे पहुँच जाओ, अगर, और अगर आप मान लीजिए ऑलरेडी नेट निकाल चुके हैं, आपकी प्रिपरेशन ठीक ठाक है, तो आपके जेआरएफ निकालने के चांसेस जो हैं वो इंक्रीज हो जाएँ। So this is the syllabus, this is the unit wise syllabus. तो हमारे पास हमें मालूम है 10 यूनिट्स हैं, राइट।
तो we have micro, macro, stats and econometrics, mathematical economics है, इंटरनेशनल है, पब्लिक इकोनॉमिक्स है, मनी एंड बैंकिंग है। मनी एंड बैंकिंग को आप मैक्रो का ही पार्ट मान के प्रिपेयर कर सकते हैं, बिकॉज काफ़ी कुछ आपका मैक्रो की प्रिपरेशन से ही हो जाता है। Similarly we have growth and development, then we have environmental economics and demography, and we have Indian economy. तो जो एनालिसिस मैंने यहाँ पे किया है, ये तो है मार्क्स का एनालिसिस, ये कितने ऑन एन एवरेज आपको मार्क्स चाहिए होंगे। अगर आप क्वेश्चन पेपर उठा के देखेंगे और क्वेश्चंस को एनालाइज करेंगे तो आपको एक ट्रेंड नजर आएगा, एक पैटर्न नजर आएगा कि भाई एनटीए का ना एक बायस है। बायस क्या है कि वो कुछ यूनिट्स को स्पेसिफिकली प्रेफर करता है। अब वो कौन से यूनिट है उस पर भी हम बात करेंगे, राइट। तो ये है हमारा मोटा मोटा सिलेबस का या सिलेबस की लिस्ट। ओके, आपको ये सारे यूनिट्स कवर करने हैं, कोशिश तो करनी है कम से कम, टाइम कम है, मान लो आपने बिल्कुल तैयारी नहीं करी है तो आप कोशिश करेंगे, और अगर कोशिश ना करना चाहें तो एक और प्लान है मेरे पास आपके लिए। तो रोड मैप टू जेआरएफ कैसा होने वाला है, so focus on the important units. अब मैं बात करूंगा कि अगर आप सारे यूनिट्स कवर नहीं कर पा रहे हैं तो आपको इंपॉर्टेंट यूनिट्स पे फोकस करना है, राइट। अब वो कौन से हैं वो हम अगली स्लाइड पे उस पर बात करेंगे। So this is the first part of the plan जो कि है रोड मैप टू जेआरएफ। दूसरा जो आपका फोकस एरिया होगा वो होगा सॉल्विंग पास्ट ईयर पेपर्स। मान लो आपने कुछ पढ़ा है कुछ नहीं पढ़ा है, तब भी आप ये चीज़ अप्लाई करेंगे, राइट। क्योंकि जब आप पास्ट ईयर पेपर्स सॉल्व करेंगे तो आपको एक आइडिया लग जाएगा कि पेपर कैसा आ रहा है, लेवल कैसा है, किस टाइप के क्वेश्चंस पूछता है एनटीए, किस एरिया से सवाल उठाते हैं एनटीए वाले लोग। तो उनका जैसे मैंने अभी कहा कि एक बायस होता है कुछ एरियाज की तरफ या कुछ यूनिट्स की तरफ, तो आपको एक आइडिया लग जाएगा यहाँ से। तो आप स्पेसिफिकली वो टॉपिक स्पेसिफिकली वो टॉपिक तैयार कर सकते हैं। तो और ये अगर आप तैयार कर लेंगे तो आपके चांसेस बढ़ जाएंगे कि आप वो क्वेश्चंस वहाँ सही करके आए। इसके अलावा आपको आइडिया लगेगा जब आप, अ, पीवाईक्यू सॉल्व करेंगे कि यार पेपर अटेम्प्ट कैसे करना है, पेपर वन पहले अटेम्प्ट करना है, पेपर टू पहले करना है, और जो आपको तीन घंटे का टाइम मिलता है उसको बेस्ट पॉसिबल वे में ऑप्टिमाइज कैसे करना है। बिकॉज होता यह है कि यार आप जो तैयारी करते हैं, मान लो आप कितने भी साल तैयारी कर लो, that is one thing, exam निकालना बहुत कुछ इस चीज़ पे निर्भर करता है कि उस दिन आप तीन घंटे उस पेपर को कैसे अटेम्प्ट कर रहे हो। तो उस तीन घंटे की तैयारी भी आपको करनी है, पढ़ाई तो करनी है, एग्जाम अटेम्प्ट करने की भी तैयारी आपको करनी है, राइट। तो this is the second part of the plan, this is the first part, this is the second second part. तो जब आप बहुत सारे पीवाईक्यूज लगा लेंगे तो आपको एक अंदाज़ा हो जाएगा, अंदाज़ा हो जाएगा कि यार क्वेश्चंस कैसे आ रहे हैं और कैसे पेपर को अटेम्प्ट करना है। इसके अलावा, इसके अलावा एक और जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको गेस लगाना आ जाएगा, गेस गेस मार्किंग करना आ जाएगा, क्योंकि एक अच्छी चीज़ इस, इस एग्ज़ाम में ये है कि यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग नहीं है, राइट। तो आप गेस कर सकते हैं हर सवाल पे। तो जैसे जैसे आप बहुत सारे सवाल करेंगे आपको गेस मार्किंग का तरीका भी आने लगेगा, उससे आपके मार्क्स बढ़ने के चांसेस और इंक्रीज हो जाते हैं, right. So this is the first part जिसकी मैं बात कर रहा था कि हम अगली स्लाइड में उसकी बात करेंगे। सो ये कुछ एरियाज है जहाँ पे एनटीए स्पेसिफिकली फोकस करता है इकोनॉमिक्स के एग्जाम में, और ये पिछले पाँच साल, फाइव इयर्स का ट्रेंड है। एक एक मोटा मोटा एवरेज मैंने ट्रेंड निकाला है कि ऑन एन एवरेज इतने सवाल इस इस यूनिट से आए हैं पिछले पाँच साल में। So the first one is micro economics, right. यहाँ से लगभग लगभग पंद्रह सवाल पूछता है NTA. Similarly the second one जो कि सबसे पसंदीदा एरिया है एनटीए का, यहाँ से आपके 25 सवाल ऑन एन एवरेज आते हैं। The third is your Indian economy, जहाँ से लगभग 15 सवाल ऑन एन एवरेज आ रहे हैं। तो अगर इन सबको मैं जोड़ दूं, इन सबको मैं जोड़ दूं तो लगभग 55% पेपर आपका यहीं से आ रहा है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि आपको फोकस कहाँ पे करना है। तो ये तीन यूनिट्स ऐसे हैं जिनको आप बिल्कुल भी स्किप नहीं कर सकते हो, आपको स्टार्ट यहीं से करना है, सबसे अच्छे से थॉरली इनको कवर करना है। फिर जब आपको टाइम मिले तो आप you should go for these three units, जिसमें आपका स्टैट्स, मैथ्स, इकोनोमेट्रिक्स है, राइट, जिससे ऑन एन एवरेज पंद्रह से सोलह सवाल आते हैं। तो अगर इन सबको मैं जोड़ दूं तो आपका सेवेंटी परसेंट पेपर जो है सिर्फ इन पांच यूनिट से आ रहा है। ऑलराइट, तो अब आपको दिखने लगा होगा कि यार अगर स्ट्रैटेजिकली मैं प्लान करूं अपनी पढ़ाई को और टारगेट करूं इन एरियाज को, इन यूनिट्स को, तो कहीं ना कहीं I can reach very close to the आपका जो बेंचमार्क स्कोर है नेट के लिए या जेआरएफ के लिए, राइट। तो ये सब चीज़ें अगर आप फॉलो कर लेंगे तो आप अपने चांसेस बढ़ा रहे हैं एग्जाम क्लियर करने के, राइट। इसके अलावा कुछ चीज़ें हैं जो आपको और फॉलो करनी है। आपको पेपर वन पे फोकस करना है, ये मैं जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। पेपर वन में कम से कम थर्टी फाइव मार्क्स आपको टारगेट करने हैं, ऑल राइट, थर्टी फाइव यहाँ पे, और अगर आप सिक्सटी फाइव मार्क्स पेपर टू में ले आए तो आपके सौ सवाल, सौ क्वेश्चन ऐसे ही सही हो गए और दो सौ का स्कोर आपका बन गया, तो आप कहीं ना कहीं जेआरएफ के लाइन में आ जाएंगे। आपको इकोनॉमिक करंट अफेयर्स को फॉलो करना है, बिकॉज इंडियन इकोनॉमी में इंडियन इकोनॉमी में यहाँ से सवाल आते हैं, जैसे कि आपके बजट से सवाल आ गया, इकोनॉमिक सर्वे से आ गया, सेंसस को आपको पढ़ पढ़ के जाना है, राइट, सेंसस से काफ़ी सवाल आते हैं। और लेटेस्ट गवर्नमेंट स्कीम्स आजकल डेट वाइज अरेंज करने को या फिर मैच द फॉलोइंग के फॉर्म में स्कीम से क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो आपको इन पे भी फोकस करना है।
आपको रिवाइज करना है बार बार, स्पेसिफ, स्पेशली जो लोग जिनकी तैयारी ठीक ठाक है तो उनको रिवीजन पे बहुत फोकस करना है, या जो नेट निकाल चुके हैं अब आपको रिवाइज करना है बार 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 और पी वाई क्यूज लगाने हैं, राइट। और जो लास्ट चीज़, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो है आपकी कि stay connected with this platform, जहाँ पे मैं बहुत जल्दी यानी कि मंडे से हम लोग पी वाई क्यू सीरीज़ लेके आ रहे हैं, जहाँ पे हम इकोनॉमिक्स के पी वाई क्यूज़ को सॉल्व करने वाले हैं। तो आपको जुड़े रहना, बने रहना यहाँ पे हमारे साथ और प्रॉपर अपना आ, भा, आ, भा, अपनी भागीदारी देनी है, मतलब अपना इंटरेक्शन करते रहना ताकि आप बेस्ट पॉसिबल आउटपुट दे सकें और उसमें हम अपनी, अपने ओर से, pw की ओर से मैक्सिमम कंट्रीब्यूशन कर सकें। सो आई होप यहाँ से आपको कुछ आइडिया लगा होगा कि अगले आने वाले कुछ दिनों, दिनों में आप कैसे अपनी तैयारी को बूस्ट अप कर सकते हो, राइट। सो माइंडसेट पॉजिटिव रखना है और जैसे मैंने जो चीज़ें बताई, जो रोड मैप दिया है उसको फॉलो करना है, तो कहीं ना कहीं आप बहुत क्लोज पहुंच जाओगे अपने मिशन के, right. So this is all for this video. I will meet you on Monday on YouTube live, right. So till then take care, keep studying and see you soon. Thank you.